आज भारत के पूर्व प्रधानमंत्री P V Narsimha Rao का सोलहवां जन्म दिवस है। पूर्व प्रधानमंत्री P V Narsimha Rao का जन्म 28 जून 1921 को Telangana के वारंगल जिले में हुआ था। अंग्रेज़ों के ज़माने में यह जगह Hyderabad स्टेट में आती थी। Narsimha Rao सत्रह भाषाएं बोल सकते थे, इसलिए उनको पॉलीग्लोट भी कहा जाता है। इसमें नौ भारतीय और आठ विदेशी भाषाएं थी। P V Narsimha Rao को भारत का इंडियन इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का फादर भी कहा जाता है। Narsimha Rao से पहले चंद्रशेखर भारत के प्रधानमंत्री थे। चंद्रशेखर के कार्यकाल में भारत दिवालिया होने के कगार पर खड़ा था। कर्ज चुकाने के लिए भारत को अपना सोना गिरवी रखना पड़ा था। ये भारत के लिए बहुत शर्मनाक स्थिति थी। भारत की अर्थव्यवस्था को इस खराब दौर से बाहर निकालने का श्रेय Narsimha Rao को जाता है। भारत की विदेश नीति को विस्तार देने में भी उनका बड़ा महत्व रहा है। आज हम भारत की विदेश नीति का जो विस्तार देख रहे हैं, उसकी शुरुआत Narsimha Rao ने ही की थी। कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि Narsimha Rao भारत के बहुत दूरदर्शी प्रधानमंत्री थे। Narsimha Rao ने अपने कार्यकाल में भारतीय विदेश नीति के विस्तार की प्रक्रिया को शुरू किया। साल उन्नीस सौ बानवे में Narsimha Rao ने इसराइल के साथ भारत के संबंधों को बढ़ावा दिया। उन्होंने अपने कार्यकाल में इसराइल के साथ भारत के रिश्तों को आधिकारिक रूप दिया। 1990 के पहले भारत की विदेश नीति सोवियत संघ की तरफ झुकी हुई थी, लेकिन दूरदर्शी Narsimha Rao ने भारत और अमेरिका के बीच संबंधों को बहुत मजबूत किया। साल बानवे में भारत और अमेरिका ने मिलकर मालाबार नेवल एक्सरसाइज शुरू की। आज जापान भी इसमें शामिल होता है। Narsimha Rao इस बात को पहले ही समझ चुके थे कि हिंद महासागर में चीन के बढ़ते प्रभाव को कम करने के लिए अमेरिका को साथ लाना बहुत जरूरी है। Look East Policy भी Narsimha Rao ने ही शुरू की थी। इस नीति के तहत भारत ने दक्षिण पूर्व एशिया के देशों के साथ अपने संबंधों को मजबूत किया। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने लुक इस Look East Policy को Act East Policy के रूप में आगे बढ़ाया है। इसी नीति के माध्यम से आज भारत और दक्षिण पूर्व एशिया के देशों जैसे वियतनाम, लाओस, इंडोनेशिया, कंबोडिया और थाईलैंड के बीच रिश्ते मजबूत हो रहे हैं।